Bulk milk cooling unit up to 2000 litre capacity की है। 2000 लीटर कैपेसिटी की यदि हम कूलिंग यूनिट स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज एक बहुत ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन लेकर के आए हैं आपके लिए। यदि कोई हमारे दोस्त लोग, भाई लोग hi tech dairy processing unit start करना चाह रहा है तो उसमें बहुत ही शानदार एक मौका आपके लिए है, जिसमें कि ज़बरदस्त तो subsidy है और बैंक फाइनेंस भी है दोस्तों। इसमें जो है हम सबसे पहले देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है। योजना का विवरण है, प्रोजेक्ट डिटेल कैसा कैसा है, ये इसमें नाबार्ड subsidy प्रोवाइड कर रहा है दोस्तों। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसी ही इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक इसको शेयर करें। इसको हम ये चार्ट को आप बहुत अच्छे से शांति से और बड़े डिटेल में इसको समझिए कि इसमें क्या-क्या है हमारे लिए और क्या फ़ायदे हम इसके ले सकते हैं। ये जो देख रहे हैं आप, इसमें बल्क मिल्क प्रोसेसिंग ये एक्टिविटी आप देख रहे हैं, एक्टिविटी किस चीज़ में कितना प्रोजेक्ट है। और जब हम डेयरी प्रोसेसिंग की बात करते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें रहती है, उसी में से ये एक एक करके हम बता रहे हैं आपको। तो इसमें एक्टिविटी जो है वो एक देख रहे हैं आप, एक कॉलम, एक टोटल प्रोजेक्ट कितना है, वो फिर उसके बाद subsidy जनरल ओबीसी में कितनी है, एससी एसटी में कितनी subsidy परसेंटेज है, टोटल subsidy अमाउंट जो है वो मैक्सिमम क्या हो सकता है, और subsidy अमाउंट जो है वो एस सी एस टी के लिए और ओबीसी के लिए आपको अलग-अलग दिख रहा है। अब इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे बल्क मिल्क जो कूलिंग यूनिट्स हैं, bulk milk cooling unit up to 2000 litre capacity की है। 2000 लीटर कैपेसिटी की यदि हम कूलिंग यूनिट स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो उसमें जो है हमारा टोटल प्रोजेक्ट नाबार्ड बोल रहा है कि 18 लाख रुपए का इसमें आपका टोटल प्रोजेक्ट हो सकता है। अब यदि कोई जनरल ओबीसी से यदि इसको क्लेम करेगा तो इसमें 25% subsidy होगी परसेंट में, और इसमें साढ़े चार लाख रुपए जो है वो अमाउंट में subsidy होगी दोस्तों। और यही यदि सेम हम एस सी एस टी के लिए बात करेंगे तो thirty three point three three percent का जो है इसमें subsidy होगा और अमाउंट जो है वो छः लाख रुपए मैक्सिमम मिलेगा। ये हम कूलिंग यूनिट की बात कर रहे हैं 2000 लीटर की। अब यदि डेयरी प्रोसेसिंग इक्विपमेंट की बात करेंगे, यदि हमको जो वहाँ अलग-अलग प्रोडक्ट बनाने के लिए क्या-क्या इक्विपमेंट लग रहे हैं प्रोसेसिंग में, तो उन इक्विपमेंट के लिए नाबार्ड जो है अलग से 12 लाख रुपए का प्रोजेक्ट दे रहा है। 12 लाख रुपए में इसमें 25% subsidy है वही, और 33 एस सी एस टी के लिए है। तो यदि जनरल ओबीसी की बात करें 25% में तो 3 लाख रुपए आएगी subsidy, और जो एस सी एस टी के लिए बात करेंगे तो 4 लाख रुपए आएगी दोस्तों। अब अगली एक्टिविटी हम इसमें देखेंगे dairy product transport and cold chain. यदि हमारे जो प्रोडक्ट हैं डेयरी के, उनको हम एक स्थान से दूसरे स्थान या एक जगह से हम दूसरी जगह सप्लाई के लिए ले जाते हैं, तो इस बीच में हमको जो है उसका टेम्परेचर पूरा कूलिंग वाला चाहिए, फ्रीजर वाला चाहिए। तो उस फ्रीजर के लिए जो है नाबार्ड बोल रहा है कि हम अलग से आपको सेंक्शन दे रहे हैं, वो 24 लाख रुपए का रहेगा कूलिंग वो कोल्ड चेन के लिए।
चौबीस लाख रुपए का एक अलग से वो दे रहे हैं, उसमें भी 25 परसेंट subsidy है और 33 subsidy जो है वो एस सी के लिए है। और उसके बाद में इसमें जो आप अमाउंट देखेंगे 25 में तो वो छः लाख रुपए बनेगा और 33 में देखेंगे तो वो आठ लाख रुपए बनेगा दोस्तों। तो ये हम कोल्ड चेन की बात करें। अब हम यदि मान लो हमारे प्रोडक्ट को हमको हमारे वेयरहाउस पे ही स्टोर करना है तो cold storage facility for milk and milk product, इसके लिए जो है नाबार्ड जो है अलग से तीस लाख रुपए दे रहा है दोस्तों। ये हमारा यदि हम प्रोसेसिंग की बात करते हैं, प्रोसेसिंग यूनिट, जिससे कि हम पूरा मिल्क को प्रोसेस करेंगे और उसके बाय प्रोडक्ट बनाएंगे, अलग अलग प्रोडक्ट बनाएंगे, तो उन पूरी सारी की सारी चीज़ों के लिए जो है नाबार्ड ने अलग अलग प्रोविज़न किया हुआ है। और ये प्रोविज़न में आपको प्रोजेक्ट कास्ट भी है और साथ में इसमें subsidy भी है। तो subsidy यदि मान लो हम कोल्ड स्टोरेज की बात करेंगे तो इसमें तीस लाख रुपए का प्रोजेक्ट बनेगा और subsidy इसमें आएगी ट्वेंटी फाइव परसेंट जो साढ़े सात लाख रुपए होगी, और subsidy S C S T में ये थर्टी थ्री परसेंट मतलब दस लाख रुपए होगी। तो दोस्तों ये अच्छा खासा एक लगभग एक करोड़ के आसपास का जो है हमारा ये प्रोजेक्ट जा रहा है। यदि कोई भाई लोग जो है इसमें इंटरेस्ट रखते हैं और यदि प्लान कर रहे हैं तो आप इस तरीके से जाइए दोस्तों। आगे हम इसमें ज़रूर देखेंगे कि क्या क्या तो हमको कौन कौन लोग इसको ले सकते हैं और हम इसका अप्लीकेशन कहाँ पर करें, वो भी मैं जो है इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। इसमें subsidy का लाभ कौन कौन ले सकते हैं, मतलब कौन कौन इसमें एलिजिबल है, तो इसमें फार्मर जो किसान भाई हैं वो सबसे ऊपर हैं, मतलब वो ले सकते हैं। इंडिविजुअल कोई भी व्यक्ति जो किसान नहीं भी है और वो इसको स्टार्ट करना चाह रहा है तो ले सकता है। एनजीओ कोई जो है वो ले सकता है, कंपनीज ले सकती हैं, ग्रुप ऑफ अनऑर्गेनाइज और ऑर्गेनाइज सेक्टर में कोई भी ले सकता है। Group of the organise sector including self self help group, dairy cooperative society, milk union और मिल्क फेडरेशन। मतलब इसमें यदि देखा जाए तो सभी जो भी इसमें स्टार्ट करना चाह रहा है वो सभी लोग इसमें आ गए हैं और सभी को ये subsidy का लाभ मिल सकता है दोस्तों। अब इसमें स्टार्ट कैसे करें इसको, इसकी शुरुआत कैसे होगी, कहाँ से होगी, ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये मैक्सिमम हमारे दोस्त लोगों को इसमें यहीं पर परेशानी आती है कि ये कहाँ से हम इसको स्टार्ट करें। तो ये दोस्तों चूंकि इसमें नाबार्ड है वो subsidy प्रोवाइड करता है, लेकिन डायरेक्ट इसका एप्लीकेशन जो है वो नाबार्ड में नहीं होगा। इसका जो एप्लीकेशन है नाबार्ड बोलता है कि आप अपने बैंक, अपने जो जहाँ पर भी आप हैं, ये पूरे इंडिया में पूरा सिमिलर तरीके से ये लागू है, पूरे इंडिया में एक जैसी स्कीम ये लागू है। कहीं पर भी इसमें ऐसा नहीं कि कोई स्टेट इसने छोड़ा हो। नाबार्ड की तरफ से पूरे इंडिया का हर स्टेट हर प्लेस जो है वो इसके लिए एलिजिबल है। आप कहीं पे भी जहाँ पर भी आप हैं इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें नाबार्ड ने बोला है कि आप अपने पास का जो भी ब्रांच है बैंक का वो उसमें जाइए, कोई सा भी, उन्होंने बोल दिया कि कोई सा भी बैंक का ब्रांच हो जो कि आपके पास हो, आप जहाँ से आपका लेन देन हो, पहले आप वहाँ जाइए और वहाँ जो है अपना प्रोजेक्ट जो है वो सबमिट कीजिए, अपना टोटल जो डिटेल्ड है, जो भी बैंक माँगता है वो सारा सबमिट कीजिए। बैंक वहाँ अपने लेवल पर प्रोसेस करके बैंक लोन सैंक्शन करेगा और उसके बाद में फिर subsidy क्लेम करेगा। तो वहाँ से आपके दोनों काम होने वाले हैं। वहीं पे आपको जो है subsidy का क्लेम भी हो जाएगा सेम ब्रांच से और वहीं पर से जो है आपका लोन का एप्लीकेशन भी प्रोसेस होगा जहाँ से आपको लोन मिलेगा। तो ये दोनों ही चीज़ें जो है वो बैंक से होने वाली है आपके पास के बैंक से। ये यहाँ पर थोड़ी सी तकलीफ़ ये है दोस्तों कि जनरली बैंक जो है वो डिनाई कर देते हैं प्रोजेक्ट को, ईजीली एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो इसके लिए मेरा सजेशन ये है आपको कि आप जो है अपना एक प्रोजेक्ट का अच्छा सा स्टडी खुद अपने लेवल पे कर लें। अच्छा स्टडी करके और उसके पूरे क्या क्या उसमें नेगेटिव चीज़ें हैं, क्या पॉजिटिव हैं, ये सारी चीज़ें आप लेकर के और बैंक के पास जाएंगे, सारी चीज़ें स्टडी करके जाएंगे, तो मेरा ये मानना है कि आपको ज़रूर वहाँ से जो है लोन सैंक्शन मिलेगा दोस्तों। और इसमें जो है कहीं कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, आप डायरेक्ट नाबार्ड के आपके ऑफिसर से भी संपर्क कर सकते हैं, लेकिन जो एप्लीकेशन है वो हमें जो है बैंक से ही होगा, आपके पास के बैंक के ब्रांच से ही होने वाला है। अब इसमें एक और बहुत बढ़िया चीज़ जो है अभी आई है दोस्तों, इसमें जो है हमको इंटरेस्ट की subsidy भी इसमें मिलने वाली है। ब्याज का जो तीन परसेंट ब्याज का हमको सबवेंशन मिलने वाला है, जो कि अलग अलग योजनाओं में पहले मिलता था, लेकिन इस बार गवर्नमेंट ने जो है वो यहाँ पर भी इसको ऐड किया है। तो इसमें हम एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड योजना अंतर्गत तीन परसेंट ब्याज का अनुदान ले सकते हैं और ब्याज अनुदान के आवेदन निम्न लिंक से कर सकते हैं। मतलब यदि आपको एग्रीकल्चर का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में यदि एप्लीकेशन करना है तीन परसेंट इंटरेस्ट के लिए, तो ये लिंक दी हुई है, ये सेम लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा दोस्तों, वहाँ से आप जाकर के जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं। और ये आवेदन जो है वो ईयरली होगा, मतलब पूरा साल कंप्लीट होने के बाद में होगा। और आप जो है ये एप्लीकेशन बैंक से भी करवा सकते हैं। इसमें ये सेम जो एप्लीकेशन है, यदि आपका बैंक आपका सपोर्ट करता है तो आप ये एप्लीकेशन बैंक से करवाएंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि वो एग्जैक्ट जो कैलकुलेशन है इंटरेस्ट का पूरे ईयर का कि उसमें तीन परसेंट इंटरेस्ट कितना अमाउंट आ रहा है, वो सेम अमाउंट जो है वो क्लेम करेंगे और ये ईयरली क्लेम होगा और वो ईयरली ही आपको जो है सारे ईयर का तीन परसेंट टोटल इंटरेस्ट जो है वो आपको अपने अकाउंट में मिल जाएगा दोस्तों। तो ये एक स्कीम थी दोस्तों जो मैं आपको इन्फॉर्म करना चाह रहा था। आपको इसमें किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी हो या कुछ क्वेश्चन हो तो आप ज़रूर जो है कमेंट करें, कमेंट बॉक्स में पूछें, उसका आ, मैं मेरे लेवल से सारा के सारे आंसर देने की कोशिश करूंगा दोस्तों। Thank you very much. Channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you very much दोस्तों।